हेलो नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल DilbajVlogs में। गाइस आज हम आ चुके हैं दिल्ली के राष्ट्रीय bal bhawan, जो कि ITO के पास है। ITO के मेट्रो स्टेशन से आपको सिर्फ 10 मिनट लगेंगे। तो चलिए देखते हैं हमें यहाँ पर क्या-क्या आकर्षण देखने को मिलता है। गाइस की टाइमिंग होती है सुबह सवा नौ से लेकर के शाम के साढ़े चार बजे तक। चलिए तो सबसे पहले टिकट ले लेते हैं। टिकट जो है 16 अबव के एज के लिए 30 है और उसके नीचे वाले के लिए फ्री एंट्री होती है। सबसे पहले हमें यहाँ पर एंट्री करते ही केज दिखता है बड़ा सा, जो लोहे का केज है। ये मिट्टू, मिट्टू बेटे, मिट्टू। और नीचे हमें और भी बर्ड्स देखने को मिलते हैं, एनिमल्स लाइक रैबिट रखा है यहाँ पर, और पिजन है। और इसके नीचे यहाँ पर होल भी बनाए हुए हैं, इसमें पिजन्स बैठी हुई हैं अंदर। और यहाँ पर मुझे रैट भी दिख रहा है, शायद इसे होमर कहते हैं। और मुझे इसमें डक भी दिख रहे हैं। पिजन्स तो बहुत सारी हैं, डक्स भी बहुत सारी। गाइस ये एक मिट्टू तो मेरे पीछे ही पड़ गया, पैरट, ये पानी पीने गया है। और एक ऊपर आ गया हमारे, दिखाता हूँ आपको। देखें आप, ये शायद इसे ऐसा लग रहा है हम कुछ खाने के लिए लेकर आए हैं इसके लिए, लेकिन मिट्टू के लिए हम तो कुछ भी नहीं लाए। मिट्टू नहीं है हमारे पास कुछ भी, ओ बेचारा। चलिए आगे मो-, आगे बढ़ते हैं। आगे आगे यहाँ पर हमें एक और केज देखने को मिलता है, लेकिन इसकी जाली है बहुत छोटी है, मुश्किल दिख पाएगा आपको कुछ अंदर। वैसे यहाँ आपको बता दूं कि यहाँ पर बजरी तोते हैं छोटे-छोटे, जो रंग बिरंगे होते हैं वो वाले। यहाँ पर एक और पिंजरा देखने को मिलता है हमें आगे। ये बड़ा पिंजरा है, इसमें कबूतर ही कबूतर है, इसमें अदर कोई बर्ड्स नहीं है, जैसे बत्तख वगैरह पिछले वाले में थे, इसमें नहीं है। यहाँ पर बच्चों को बहुत मज़ा आने वाला है, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा ये जगह। खास बच्चों के लिए ही balbhawan बनाया गया है। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और हमें क्या-क्या देखने को मिलता है यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं हम कि यहाँ पर हमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होती है, वो पता चल जाएगा हमें। यहाँ पर मेजर एक्टिविटीज़ जो है वो drama, publication, photography, drawing, paintings, stitching, photography, computer, book binding, ये सब सिखाए जाते हैं बच्चों को, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। एक बार कोई फीस जाती है, छोटी सी फीस हो-, फीस होती है, और आपका I card बनता है, और फिर उसमें आप छः महीने तक एक साथ, अ, दो कोर्स ले सकते हैं। यहाँ पर मैप भी बना है, मैप पर कौन सा डिपार्टमेंट कहाँ पर है ये देखिए आप। अजीत एक फाइटर जेट रखा है यहाँ पर, जो कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स ने बनाया है। और साथ ही में इसके रखा हुआ है एक टैंक, जो कि भारतीय नौसेना, भारतीय सेना का है। ओ भाई, जायंट मगरमच्छ।
हो, बहुत ही खतरनाक। गाइस ये सामने जो मैदान दिख रहा है यहाँ पे क्रिकेट का मैच भी होता है और अदर कोई इवेंट्स वगैरह भी होते हैं। आज तो स्कूल के बच्चे ही बहुत सारे आए हुए हैं। देखिए कैसे लाइन में खड़े हैं। हमें अपने बचपन की याद आ गई, हम भी ऐसे स्कूल से जाया करते थे। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फिर पहले ये नहीं हुआ करता था, यहाँ पर सोवेनियर शॉप बना दी गई यहाँ पर। देखते हैं आगे और क्या है। राष्ट्रीय बाल संग्रहालय भी है आगे। चलिए इस वाले स्टेप्स पे चढ़ते हैं और देखते हैं हमें आगे क्या मिलता है। यहाँ पर है जवाहर मछली घर। तो चलिए चलकर देखते हैं जवाहर मछली घर में कौन कौन सी फिशेज हमें देखने को मिलती हैं यहाँ पर। ओ भाई बेहतरीन, क्या बात है, ज़बरदस्त। अच्छा खासा एक्वेरियम बना रखा है। पहले एक्वेरियम किसी और साइड में हुआ करता था, अब ये शिफ्ट करके इधर कर दिया गया है। फिशेज तो बहुत अच्छी हैं, नाइस, वेरी नाइस। क्या नाम है इसका? क्लाउन लैब, क्लाउन लैब नाम है इसका। White and black, I think shark है क्या ये? ओ भाई डेंजरस, ये तो सबको खा जाएगा, छोटे मछली को खा ही जाएगा आराम से। ऑस्कर है, हाँ ये तो आराम से खा जाएगा। बहुत ही अच्छे लग रहे हैं यहाँ पर ये फिशेस। फिशेस का एक्वेरियम तो हमारे पास भी है, बट वो छोटा है हमारा, उसमें छोटी छोटी फिशेस हमने रख रखी हैं। ये मौली जो बहुत ही छोटी छोटी फिशेस हैं, ये अच्छी लगती हैं एक साथ जब चलती है ना, ये बहुत ही प्यारी लगती हैं। चलिए हम अब यहाँ से अब निकल कर देखते हैं आगे और क्या क्या देखने को मिल सकता है हमें, क्योंकि वीडियो लंबी नहीं बनाना चाहता ताकि आप थक ना जाएं देखते देखते। तो बढ़ते हैं आगे वीडियो में। तो गाइज़ ये आर्ट गैलरी यहाँ से स्टार्ट हो रही है। बच्चों ने ड्राइंग बना रखी है, कितनी प्यारी ड्राइंग्स हैं। हम भी पहले ऐसे ड्राइंग बनाया करते थे। तो देखिए आर्ट गैलरी, यहाँ पर अलग अलग ज़माने की आर्ट गैलरी बनाई गई है, जैसे कि अकबर के टाइम की, जहांगीर के टाइम की, इंसाफ की, और ऐसे ही अलग अलग जो हमारे अशोक हुए हैं, या फिर हमारे जो कुप्रथा होती थी या अच्छी प्रथा होती थी, उनके बारे में यहाँ पर गैलरीज में आर्ट के द्वारा दर्शाई गई है। छत्रपति शिवाजी के बारे में दिखाया गया है, राम जी के बारे में दिखाया गया है, आपको यहाँ पर अलग-अलग देश में आज़ादी से पहले किस प्रकार से लोग रहते थे, कैसा व्यवहार होता था। जैसे अब्दुल हमीद जो कि एक निशानेबाज थे, अचूक निशाना होता था उनका, उनके बारे में भी यहाँ पर दिखाया गया है। बहुत ही प्यारी है ये। आपको वीडियो में शायद समझ में ना अच्छे से, क्योंकि यहाँ पर वीडियो अलाउड नहीं होता, फिर भी हमने वीडियो बनाई आपके लिए कि ताकि आप देख पाएँ। तिलक का मुकदमा, बाल गंगाधर तिलक का मुकदमा स्टार्ट हुआ था एक बार। और इससे बाहर निकलते हैं तो हमें यहाँ पर कैफेटेरिया देखने को मिलता है। सभी चीज़ें मिल जाती हैं यहाँ पर, राजमा चावल, चाउमीन, बर्गर, पिज़्ज़ा, पाव भाजी सब मिल जाएंगे। यहाँ पर टेबल भी लगी है, यहाँ बैठ सकते हैं। और सामने जो रेड कलर का आपको ये दिख रहा है बिल्डिंग, ये हॉस्टल्स हैं यहाँ पर। यहाँ पर बच्चे कुछ रहते भी हैं। और इसके जस्ट बराबर में ट्रैफिक पार्क, जो कि यहाँ पर बच्चों को शुरू से ही सिखाया जाता है कि कैसे ट्रैफिक नियम का पालन करें, रोड पर किस प्रकार चलें, किस लाइट से हमें रुकना है, किस लाइट से चलना है। दाएं बाएं सामने सिग्नल्स भी देख रहे होंगे आप बोर्ड पर। तो हमें सिग्नल की पहचान बचपन से ही बच्चों को दिखाई जाती है, समझाया जाता है उन्हें। और बच्चे यहाँ पे साइकिल चला चलाते भी हैं। गर्मी की छुट्टी भी स्टार्ट होने वाली है ना मई जून में, तब बच्चे यहाँ पर भीड़ लगी होगी यहाँ पर। और बच्चे अच्छा है, बच्चे पहले से सीख जाते हैं सब कुछ, तो उन्हें जीवन में आगे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। आगे वीडियो में देख पा देखेंगे हम, यहाँ पर हमें दिख पा रहा है बास्केटबॉल ग्राउंड है ये। और जो छुट्टियाँ पड़ती है ना उसमें तो बिल्कुल यहाँ पर खचाखच भरा होता है, यहाँ पर पैर रखने की जगह नहीं होती, वॉलंटियर्स रखने पड़ते हैं balbhawan वालों को तो। और ये ऑडिटोरियम है, इस ऑडिटोरियम में बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। एक बार मैं भी इस ऑडिटोरियम में आया था जब शीला जी शीला दीक्षित जी यहाँ की मुख्यमंत्री थी, तो उनसे मिलने का एक बार सौभाग्य प्राप्त हुआ मुझे यहाँ पर। यहाँ पे लाइटिंग वाइटिंग का भी अच्छा खासा इंतजाम है कि जो लेज़र लाइट वगैरह जो होती है ना, जो फंक्शंस वगैरह में स्टेज पर चलाए जाते हैं, वो सब भी है इस पर लगा हुआ अच्छा खासा। और ये खाली पड़ा था बिल्कुल, तो मैंने यहाँ की वीडियो बनाई है। यहाँ पर देखें आप, ये स्टेज है, यहाँ पर शोज़ वगैरह भी होते हैं। तो चलिए आगे बाहर चलते हैं और देखते हैं और क्या-क्या देखने को मिल सकता है हमें। और ये ब्लू वाला दिख रहा है ना आपको, ये एस्ट्रोमिनो एस्ट्रोनॉमी यूनिट है। इसके अंदर वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, तो हम इसके अंदर आपको दिखा नहीं सकते। बाकी तारामंडल, स्पेसशिप वगैरह है इसके आगे, वीडियो अलाउड नहीं थी वहाँ पर। और आगे बढ़ते ही हमें झूले देखने को मिलते हैं, अलग-अलग तरीके के झूले हैं यहाँ पर, और उन झूलों के बारे में लिखा हुआ भी है यहाँ पर। आज वैसे वर्किंग डे है तो बहुत ही कम लोग हैं यहाँ पर, झूलने वाले, देखने वाले, घूमने वाले। वैसे बहुत सैटरडे संडे में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, आपको झूले मिलेंगे नहीं बैठने के लिए, आज तो झूले खाली पड़े हैं।
हम भी बहुत झूला करते थे झूलों पर। और ये पिरामिड टाइप का, पहले ये झूला कहीं और होता था, अब इधर कर दिया गया, शिफ्ट कर दिया गया है। और यहाँ इसमें तो आप बोलो और आपको एक और दूसरी साइड में आपको वहाँ पर आवाज़ आएगी, पाइप लगा रखा है यहाँ से वहाँ तक। और ये एक्वेरियम था ना पहले, एक्वेरियम यहाँ पर था पहले, वो मछली घर, अब इसे शिफ्ट करके उधर कर दिया गया है। जो आपको ये दिख रहा है ना ये सामने, यही था पहले एक्वेरियम। सही है, बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी जगह है, बच्चों को बहुत मज़ा आने वाला है यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं। जिसका इंतज़ार था वो चीज़ हमारे सामने आ गई है, बाल रेल स्टेशन। गाइस यहाँ पर बच्चों की रेल चलाई जाती है और बहुत शुरू से चलती आ रही है, आ रही है ये। और पहले ट्रेन दूसरी हुआ करती थी यहाँ पर, वो भी आपको मैं वीडियो में आगे दिखाऊंगा। अब इन्होंने ट्रेन बदल दी है, पहले सवारी बैठी है गाइस। चलो ऐसा हमें वेट नहीं करना पड़ेगा। इसका जो टिकट है वो ट्वेंटी रुपीज़ का है अबव सिक्सटीन के लिए, और बिलो सिक्सटीन एज के लिए टेन रुपीज़ का है। शायद यहाँ पर जो लोको पायलट है वो हमारा इंतज़ार कर रहा होगा, क्योंकि अभी तक सवारी भरी नहीं है। बताया मैंने आपको कि आज वर्किंग डेज है तो ज़्यादा लोग आए नहीं हैं। इंजन कितना खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा इंजन लग रहा है तो देखने में। पुराना वाला थोड़ा अलग स्टाइल का था, भाप टाइप का, लेकिन अब मॉडर्न इंडिया है तो मॉडर्न टाइप का है ये। देखिए जल्दी जल्दी बच्चे कैसे आ रहे हैं, खुशी थे। ओ भाई बच्चे बहुत खुश हैं। अब ये बैठ गए हैं, अब कुछ देर बाद हमारी ये ट्रेन चलने वाली है। भैया चला दो। फाइनली अब चलने लग गई है शायद हमारी ये, चल गई। वाह भाई वाह, चल गई ट्रेन। मज़ा आ गया। बच्चों को बहुत ही मज़ा आने वाला है। बच्चे बहुत ही, आज कम बच्चे हैं वरना ट्रेन पर बहुत ही मज़ा आता है। और हम जब आते थे तो हम तो बहुत सारे फ्रेंड्स के साथ आया करते थे, घर वालों के साथ भी आए हैं पहले जब बहुत छोटे थे तब। उसके बाद जब थोड़े बड़े हुए तो अपने दोस्तों के साथ आया करते थे। बहुत मज़े आते थे यहाँ पर। हम तो पूरा पूरा दिन निकाल देते थे यहाँ पर, पता ही नहीं चलता था दिन कैसे गुजर गया। और हम तो फ्री में बैठ जाया करते थे पहले। अब हम ये वहीं पहुँच गए जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। देखिए सामने ब्लू कलर का जो पिंजरा दिख रहा है आपको लेफ्ट साइड में, एंट्री करते ही। आपको मैं इस साइड से भी दिखाता हूँ, एंट्री गेट भी दिखाऊंगा आपको मैं भी। देखिए राइट साइड में हम मेरे आपको यहाँ पर ये एंट्री गेट दिख रहा है आपको, ये रेड कलर का राष्ट्रीय bal bhawan लिखा हुआ है। देखें आप, यहाँ पहुँच गए हम। ये balbhawan के चारों ओर से निक-, निकलेगी ये ट्रेन। ये लोग अपने यहाँ पर इंतजार कर रहे हैं, वीडियो बना रहा है हमारी ये। देखिए यहाँ पर ये गिर गया सिग्नल। पहले ये नहीं हुआ करता था, ये जो बनाया गया है बाद में बनाया गया है इसे। यहाँ पे सफाई भी चल रही है लगातार, महिलाएं सफाई कर रही हैं, यहाँ पर झाड़ू लगा रही हैं। मशरूम टाइप अम्ब्रेला, बिल्कुल ऐसा फील होगा जैसे आप सच में ट्रेन में बैठे हैं और कहीं दूर, अ, खेतों में से या फिर दोनों तरफ झाड़ियां हैं, पेड़ है, वहाँ से ट्रेन निकल रही है, ऐसा फील होगा। क्योंकि बनाया ही इस तरह, इस तरह से है इसको कि आपको मज़ा आ जाए, बच्चों को मज़ा आ जाए, बच्चे एंजॉय कर पाएँ। बच्चों के लिए पैसा वसूल जगह है, बिल्कुल मज़ा आने वाला है यहाँ पर। आगे गुफा भी आने वाली है, बिल्कुल पूरा रियल एक्सपीरियंस जैसा जैसे बच्चों को हो मज़ा आ जाए, जैसा फिल्मों में देख पाते हैं आप, उस प्रकार का है। जो दस रुपये का टिकट है बच्चे के लिए, बच्चे वसूल कर जाएंगे इसको तो। देखिए गुफा आ गई, लक्षद्वीप लिखा है इस पर तो। ये केव आ गई, यहाँ हमारी ट्रेन एंटर कर चुकी है। अंधेरा हो गया भाई, लेकिन ये गुफा छोटी है, बाहर आ गए हम तो, अब बहुत ही जल्दी बाहर आ गए। लेकिन अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा तो, मज़ा आ गया। बहुत दिनों बाद आया हूँ मैं यहाँ पर। ओ भाई पुल भी है, पहले ही पुल नहीं होता था यहाँ पर, नीचे पानी जैसा बना रखा है, रिवर टाइप, जाली लगा दी है कि वो बच्चा गिर ना जाए। बच्चे तो होते ही शरारती। वैसे ट्रेन के साइ-, साइड में जंजीर लगा रखी है इन्होंने कि कोई गिर ना जाए। पूरा ऐसा एक्सपीरियंस हो रहा है जैसे कि ट्रेन की पटरी वगैरह के आसपास नहीं होता। देखें यहाँ पे लेफ्ट साइड में कैसा बना रखा है। और आपको मैं दिखाता हूँ पुरानी ट्रेन, जो पहले पुरानी ट्रेन चलती थी यहाँ पर। ये जो घर जा-, घर टाइप का दिख रहा है आपको, देखिए इसके अंदर जाली में दिख रहा होगा हल्का हल्का, देखें आप, ये है पुरानी ट्रेन, दिख रही है आपको ग्रीन कलर की। ये भाप टाइप, भाप जो भाप टाइप का होता था ना पहले, स्टीम इंजन, उस टाइप का था ये, लेकिन ये भी अच्छा था। हमारी यादें तो उसी से है। देखिए पटरियाँ कैसे मिल रही हैं यहाँ पर, और सिग्नल भी है यहाँ पर, फुट ओवर ब्रिज भी है भाई। पहले फुट ओवर ब्रिज नहीं हुआ करता था, यहाँ पर फुट ओवर ब्रिज भी बना दिया गया है। जैसे कि ट्रेन की पटरी है, वहाँ से पार करके जाना है तो हम ऐसे जाते हैं ना रियल में। अब हमारा स्टेशन भी आ गया है, बाल रेलवे स्टेशन पहुँच चुके हैं हम वापस। और यहाँ पर सवारी वेट कर रही है।
सवारी कम है। ये बच्चा कितना एक्साइटेड है। ओ भाई, बच्चे इधर भी बैठे हैं। आ गई हमारी ट्रेन। हमारी जन जर्नी है ख़त्म होती है ट्रेन की। गाइस कुल कुल मिलाकर के बहुत ही इंटरटेनिंग, बहुत ही मज़ा आने वाली जगह है ये। बच्चों को ज़रूर लेकर जाएं, घुमाएं और कुछ ज़्यादा खर्च भी नहीं है। आपको आना है तो बहुत आसानी से आ सकते हैं। आप यहाँ दिल्ली गेट आ सकते हैं, ITO आ सकते हैं। यहाँ पर मेट्रो की भी सुविधा है और मेट्रो भी वॉकिंग डिस्टेंस पर है, दस मिनट में आप पहुँच जाएंगे। अभी भी लोग देख पा रहे होंगे आप वीडियो में, लोग आ ही रहे हैं। गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें सपोर्ट मिलता रहे और हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर लाते रहें। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में।